Hello students, welcome to Global Online. So NTA UGC NET June 2024 examination में टोटल कितने स्टूडेंट्स का फाइनल सिलेक्शन होता है ये आज के वीडियो में हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। सो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में जो भी डिस्कशन रहेगा वो सभी NTA के द्वारा ऑफिशियली जारी किया गया है एंड उसके साथ ही आप लोगों के और क्लैरिटी के लिए प्रीवियस ईयर examination के रिजल्ट्स को भी हम साथ में एनालाइज करेंगे ताकि और भी क्लियर आइडिया मिलता रहे कि कितने बच्चे एग्जाम देने आते हैं और उसमें से हर कैटेगरी या हर सब्जेक्ट का कितना बच्चा फाइनल सेलेक्ट होता है। सो, इस वीडियो में आप सभी एंड तक जरूर बने रहिएगा ताकि आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएं। आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं स्टूडेंट्स की examination को फर्स्ट अटेम्प्ट में क्वालिफाई करना बिल्कुल पॉसिबल है। बस आप लोगों को examination के डिफिकल्टी लेवल, लेटेस्ट क्वेश्चंस के पैटर्न को ध्यान में रखते हुए तैयारी करनी है। एंड इसके लिए कंप्लीट course मैं लेकर आई हूं जहां पर examination से पहले हंड्रेड परसेंट आपका सिलेबस कवर करवाने की गारंटी दी जाती है। डेली थ्री Live Lectures हम आपको प्रोवाइड करवाते हैं। फुल सिलेबस मॉक टेस्ट आपको मिलेंगे एंड फाइनल रिवीजन के लिए फाइव थाउजेंड MCQs हैं। ये क्वेश्चन बैंक आप लोगों को आज से ही पढ़ना शुरू कर देना है क्योंकि इसके बाहर से कुछ भी examination में नहीं आता है। एंड ये new batch हमारा सिक्स मई से स्टार्ट होने वाला है जिसके लिए आपको सिर्फ फीस देनी है twenty four hundred rupees. Free videos का एक्सेस जरूर आपको मिलेगा जिसके लिए Global Online ऐप डाउनलोड करना है। यहाँ पर स्टूडेंट स्टोर सेक्शन पर सर्च बार में आप लिखिए course का नाम, then जैसे ही कंटेंट पर जाते हो आपके सामने English and bilingual and Hindi अलग अलग कोर्सेज मिल जाएंगे। एक course में एनरोल होने के बाद आप चाहो तो कोई भी लैंग्वेज में वीडियोस को एक्सेस कर सकते हो। एंड यहाँ पर आप देख सकते हो यूनिट वाइज फोल्डर्स हैं, राइट। प्रीवियस ईयर पेपर्स आपको मिल जाएंगे जो कि एग्जाम के लिए काफी है। एंड यकीन रखिए कि इस course में आपको जो मॉक टेस्ट और जो नोट्स पीडीएफ्स हम देते हैं इसके अलावा एक्स्ट्रा कुछ भी आपको कहीं से भी लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। कोई भी डाउट्स हैं तो आप गिवन नंबर्स पर व्हाट्सएप के जरिए हमसे डायरेक्टली कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। सो, इसी के साथ देखिए स्टूडेंट्स, हम जैसे कि बात करने वाले हैं कि टोटल कितने स्टूडेंट्स का जून 2024 examination में सिलेक्शन होने वाला है। सो, अब देखो, पहली बात तो ये है कि बच्चे क्या करते हैं, आप लोगों ने इंफॉर्मेशन बुलेटिन ये जो NTA ने जारी किया था इसको पढ़ा होगा। एंड यहाँ पर काफी जगह पर एक बात NTA ने बार बार मेंशन की हुई है कि टोटल 300 में से आप लोगों को अगर जनरल कैटेगरी में आप 40% लेकर आते हो तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। S C, S T, OBC category में अगर आप मिनिमम 300 में से 35% लाते हो तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। लेकिन स्टूडेंट्स इसको याद रखना है कि ये मिनिमम क्वालिफाइंग क्राइटेरिया है, ये जरूरी नहीं होता कि 40% लाने पर आपका सिलेक्शन हो ही जाएगा। तो सबसे पहली चीज तो आप लोगों को ये अच्छे से समझ लेनी है। एंड देखिए स्टेप वन में ही NTA ने इंफॉर्मेशन बुलेटिन में ये क्लियरली मेंशन किया है, the number of candidates to be qualified for eligibility of for assistant professor shall be equal to six percent of the candidates appeared in NET on the basis of their masters degree और इक्विवेलेंट examination. इसका मतलब ये है कि NTA ने कहा है कि एग्जाम देने, यानी कि 18 जून को जो आपका एग्जाम होने वाला है, एग्जाम देने वाले दिन जितने बच्चे एग्जाम में आएंगे, दोनों पेपर में जिनकी अटेंडेंस नोट होगी, उनका टोटल जो है टॉप सिक्स परसेंट जो क्वालिफाइड स्टूडेंट्स होंगे उनको ही नेट सर्टिफिकेट दिया जाएगा, वो ही नेट क्वालिफाइड माने जाएंगे। तो ये बात आप लोगों ने ध्यान रखनी है। अगर हम लोग प्रीवियस examination की बात करें, दिसंबर 2023 में जो एग्जाम हुआ था उसमें टोटल 10 लाख बच्चे एग्जाम देने बैठे थे, ठीक है। इन 10 लाख स्टूडेंट्स में से सिर्फ और सिर्फ टॉप सिक्स परसेंट स्टूडेंट्स का ही सिलेक्शन हुआ था। अब यहाँ पर एक और सवाल आता है कि टॉप सिक्स परसेंट में मैम हर एक सब्जेक्ट के कितने बच्चे होंगे, हर एक कैटेगरी के कितने बच्चे होंगे, तो इस बात के लिए कोई भी अलग से रूल नहीं है। ओवरऑल, ओवरऑल अगर यहाँ पर हम टेन, टेन लाख स्टूडेंट्स को कंसिडर कर रहे हैं तो उनके टॉप सिक्स परसेंट को, परसेंट को क्वालिफाइड माना जाता है, ठीक है। अब इस सिक्स परसेंट में हो सकता है कि कंप्यूटर साइंस वाले ज्यादा बच्चे हैं, हिस्ट्री वाले कम बच्चे हैं, मैनेजमेंट वाले उससे भी ज्यादा बच्चे हैं, तो ये अलग-अलग रेंज हमेशा रहती है। बस ओवरऑल आपको ये ध्यान रखना है कि किसी भी तरीके से आपको टॉप सिक्स परसेंट में आना है ताकि आपका सिलेक्शन पक्का हो जाए। तो जो बच्चे ये सोच रहे हैं कि फोर्टी परसेंट, थ्री हंड्रेड में से हम फोर्टी परसेंट आसानी से लेकर आ सकते हैं, पेपर क्वालिफाई हो जाएगा, तो ये बात अपने दिमाग में से आप लोग निकाल दो, ओके। हर एक सब्जेक्ट में अगर स्टूडेंट्स आपका कोई भी सब्जेक्ट है एंड अगर आप लोग जनरल कैटेगरी से हो तो मेरा यही सजेशन रहेगा कि आप लोग 300 में से कम से कम 210 मार्क्स टारगेट रखिए, फिर कहीं जाकर आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि आपका एग्जाम क्वालिफाई होगा, आपका जेआरएफ क्वालिफाई होगा, ठीक है। ये जो 300 में से 210 मैं बता रही हूँ, ये जेआरएफ के लिए एक रेंज में बता रही हूँ, ठीक है। इसके अलावा अगर आप लोगों को अभी भी ये पता नहीं चल रहा, अभी भी ये जानना है कि आपके सब्जेक्ट में और आपकी कैटेगरी में कौन से, कि आपके सब्जेक्ट और कैटेगरी में 300 में से कितना एग्जैक्ट स्कोर आपको लेकर आना है, तो उसके लिए स्टूडेंट्स आप लोगों के लिए एक फ्री टेलीग्राम ग्रुप भी मैं लेकर आई हूँ। इस टेलीग्राम ग्रुप को आप लोग ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ पर मैं आप लोगों के साथ प्रीवियस ईयर के रिजल्ट्स की PDF शेयर कर दूंगी ताकि आप लोगों को बहुत ही अच्छे से क्लियर आइडिया मिल जाए कि आपका जो सब्जेक्ट है और आपकी जो कैटेगरी है उसमें 300 में से मिनिमम आपको कितना स्कोर लेकर आना है ताकि आप लोग अपना सिलेक्शन पक्का कर सको। ओके, सो ओवरऑल जैसे कि 10 लाख के 6% का सिलेक्शन हुआ था, वैसे ही इस बार हमें पता है कि पीएचडी का एडमिशन जो है वो भी NET examination से ही होने वाला है, ठीक है। इसके अलावा जो 4 ईयर ग्रेजुएट्स हैं वो सभी स्टूडेंट्स भी NET examination दे सकते हैं। तो इस बार हम उम्मीद करते हैं कि दस लाख से भी ज़्यादा बच्चे एग्जामिनेशन का फॉर्म भरेंगे और इससे भी ज़्यादा बच्चे जो है एग्जाम देने के लिए आएंगे। तो जितना ज़्यादा कंपटीशन है, जितने ज़्यादा बच्चे एग्जाम देने बैठेंगे, उतना ही ज़्यादा परसेंटेज, उतने ही ज़्यादा बच्चे जो है वो टॉप सिक्स परसेंट में आ सकते हैं। तो ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी आप लोगों के लिए है। तो इसीलिए मैं कह रही हूँ कि अभी भी अगर तैयारी शुरू नहीं की है तो एक स्मार्ट तरीके से अपनी तैयारी को आज ही शुरू कर लीजिए। एग्जामिनेशन को क्वालिफाई करना बिल्कुल पॉसिबल है, बस आप लोग एक प्रॉपर गाइडेंस के साथ एग्जाम ओरिएंटेड प्रिपरेशन कीजिए, आपको कोई नहीं रोक सकता इस एग्जाम को क्वालिफाई करने से। सो, इसी के साथ फिर डिस्कशन को एंड करते हैं। और भी कोई कंफ्यूजन है तो आप डायरेक्टली मुझे कमेंट भी कर सकते हो या फिर गिवन नंबर्स पर भी व्हाट्सएप के जरिए कॉन्टैक्ट कर सकते हो। So thank you so much and I wish you all the very best.